नमस्कार दोस्तों, मैं आपका होस्ट सौरभ Technuter से हूं और आज हम आपके लिए लेके आए हैं टाइमेक्स की Helix Metalfit smartwatch. इसका हम करेंगे आपके लिए डिटेल रिव्यू और जानेंगे कि ये स्मार्ट वॉच कैसा है। तो आइए अपने इस वीडियो की हम शुरुआत करते हैं बॉक्स के ऊपर जो जो मेंशन है उससे। तो सबसे ऊपर देखिए यहाँ पे आपको Helix मेंशन है और इसके ठीक नीचे यहाँ पे देखिए यहाँ पे आपको टाइमेक्स मेंशन है। इसके अलावा यहाँ पे देखिए Helix Metalfit यहाँ पे डिवाइस का नाम भी यहाँ पे दिया गया है। इसके बॉक्स के साइड में यहाँ पे देखिए ये जो आपको स्मार्ट वॉच है ये आपको जिन जिन कलर में आपको अवेलेबल है मार्केट में वो वो सारे कलर्स यहाँ पे डिस्प्ले किए गए हैं। उसके अलावा ये स्मार्ट वॉच आपको एंड्रॉयड और आईओएस दोनों प्लेटफॉर्म के ऊपर काफी अच्छे से काम करेगा। और ये है इसके ऐप का नाम, यहाँ पे आप देखिए, ये मैं आपको वीडियो में आगे बताऊंगा। इसके अलावा बॉक्स के साइड में यहाँ पे इसके सारे फीचर्स दिए गए हैं, वो मैं आपको एक एक करके बताता हूँ। ये आपको स्मार्ट वॉच जो है ये आपको S P O two measurement, multiple activity modes और उसके अलावा हार्ट रेट मॉनिटरिंग के फीचर्स के साथ आता है। इसके अलावा इस स्मार्ट वॉच के ऊपर आपको कॉल, एसएमएस और सोशल अलर्ट्स के जो नोटिफिकेशंस जो आते हैं वो भी आपको इसके ऊपर मिलेंगे। इसके अलावा एक काफी एक बढ़िया आपको इसमें आपको एक फीचर्स मिलता है जो कि आज के टाइम में बहुत सारे आपको जो स्मार्ट वॉचेज जो आ रहे हैं उसमें ये फीचर अवेलेबल नहीं है। इस फीचर का नाम है आपको सेडेंट्री अलर्ट्स। इसमें क्या होता है कि अगर आप काफी देर तक एक जगह पे बैठे होंगे तो ये आप, ये अलर्ट आपको देगा कि आप काफी टाइम से एक जगह पे बैठे हैं तो अब आप मोशन शुरू कीजिए, यानी आप वॉक कीजिए या फिर इधर उधर टहलिए। तो ये काफी अच्छा एक फीचर है। इसके अलावा इसमें आपको मल्टीपल वॉच फेस मिलेगा, यानी ये जो आपको डायल है यहाँ पे आपको खूब सारे आपको डायल के जो फेस हैं वो आपको मिलेंगे। इसके अलावा फोन फाइंडर फीचर के साथ आता है, स्टेप, कैलोरीज एंड डिस्टेंस। तो ये सारे आपको इसमें फीचर्स दिए गए हैं। आइए अब हम एक काम करते हैं कि जल्दी से यहाँ से इसको कट करते हैं और इसके अंदर से हम वॉच को बाहर निकालते हैं और देखते हैं कि वॉच कैसा है। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने स्मार्ट वॉच को बाहर निकाल दिया है बॉक्स के अंदर से। इसके अंदर हमें क्या-क्या मिलता है वो मैं एक एक करके बताता हूँ। ये देखिए ये है आपको गेटिंग स्टार्टेड गाइड यानी यूजर मैनुअल, और इसी के अंदर देखिए आपको वारंटी कवर यानी वारंटी कार्ड भी यहाँ पे आपको दिया गया है। सारे स्टेप्स यहाँ पे दिए गए हैं कि कैसे आपको इसको यूज करना है। और यहाँ पे देखिए download app and connect with your phone, ये भी आपको यहाँ पे दिया गया है। इसको हम साइड में रखते हैं। ये है आपको इसका चार्जिंग केबल, यहाँ पे आप देख सकते हैं। इसको आपको कैसे यूज करना है ये अभी मैं आपको थोड़ी देर में बताऊंगा। यहाँ पे देखिए बॉक्स के अंदर यहाँ पे कुछ नहीं है और यहाँ से हम इसको ओपन करते हैं और इस स्मार्ट वॉच को हम यहाँ से पहले बाहर निकालेंगे।
तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे बॉक्स के अंदर से मैंने इस स्मार्ट वॉच को यहाँ पे बाहर निकाल लिया है और इसके ठीक ऊपर देखिए यहाँ पे आपको Helix यहाँ पे मेंशन है। यहाँ से हम इसके स्टिकर को हम साइड करते हैं और उसके बाद हम इसके डिज़ाइन के बारे में सबसे पहले बात करेंगे। ये जो आपको स्मार्ट वॉच है, इसका जो ये बेल्ट है ये काफ़ी प्रीमियम क्वालिटी का है और काफ़ी आप देख सकते हैं काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। इसको मैं काफ़ी तेज़ी से आपको स्ट्रेच भी कर रहा हूँ, ये आपको टूट नहीं रहा है, ये काफ़ी अच्छा है। और इसका जो इस बेल्ट का जो मटेरियल है ये भी काफ़ी अच्छा है। यहाँ पे भी आपको ये स्टील दी गई है। इसके अलावा इसका जो डायल है, ये डायल चारों तरफ से आपको मेटल से प्रोटेक्टेड है, जिससे कि अगर ये गलती से अगर आपके हाथ से छूट भी गया या गिर भी गया तो आपके इस स्मार्ट वॉच के ऊपर कोई इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा और ये स्मार्ट वॉच आपको डैमेज नहीं होगा। इसके अलावा इसके ठीक पीछे यहाँ पे देखिए आपको Helix की ब्रांडिंग दी गई है और यहाँ पे देखिए यहाँ पे इसका चार्जिंग एरिया है, जहाँ पे कि आप इसको इस तरीके से, ये जो आप देख रही हैं मैग्नेटिक और ये पिन है, इसको आपको यहाँ पे लगाना है। और जो ये जो है इसको आपके घर पे जो भी आपको चार्जर है जिससे कि आप अपने स्मार्टफोन को चार्ज करते हो, वहाँ पे इसको आप लगाओगे और उसके बाद इसको आप चार्ज करोगे। तो आइए अब हम इसको आपको चार्ज कर कर दिखाते हैं। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैंने इसको अपने एडेप्टर में लगा दिया है और यहाँ पे देखिए ये आपको चार्ज हो रहा है। यहाँ पे मैं टैप कर रहा हूँ, ये देखिए यहाँ पे चार्ज हो रहा है। तो इस तरीके से आप इसको चार्ज करोगे। आइए अब हम इस स्मार्ट वॉच के अंदर चलते हैं और देखते हैं कि इसके अंदर आपको क्या-क्या मिलेगा। तो यहाँ पे जब हम टैप करते हैं इस जगह, तो ये देखिए ये है आपको डायल का फर्स्ट लुक। जब हम इसको ऊपर से नीचे की तरफ करेंगे तो ये देखिए यहाँ पे आपको अलग-अलग मोड से यहाँ पे सबसे ऊपर देखिए यहाँ पे आपको बैटरी है, यहाँ पे देखिए आपको ब्राइटनेस के लिए दिया गया है और ये है आपको सेटिंग एरिया। सेटिंग एरिया के अंदर देखिए यहाँ पे आपको है ब्राइटनेस है, डाउनलोड ऐप है, पावर ऑफ है, फैक्ट्री मोड है और अबाउट, ये सारा कुछ दिया गया है। ब्राइटनेस के अंदर जाके आप अगर आप चाहते हैं तो इस स्मार्ट वॉच की जो ब्राइटनेस है इसको आप बढ़ा या घटा सकते हैं। आइए अब हम पीछे चलते हैं। यहाँ पे देखिए ये है आपको डायल, और डायल पे जब आप नीचे से ऊपर की तरफ करोगे तो ये देखिए यहाँ पे इसमें जो सारे जो आपको मोड्स हैं वो आपको मिलेगा, जैसे कि एक्टिविटीज है, हार्ट रेट है, Sp02 है, कैमरा है, म्यूजिक है, टाइमर है, स्टॉप वॉच है, अलार्म है, यहाँ पे देखिए फाइंड फोन है और सेटिंग्स है। सेटिंग्स वही है जो कि अभी मैंने आपको दिखाया। आइए अब हम इसके एक्टिविटीज़ के अंदर चलते हैं और यहाँ देखते हैं कि यहाँ क्या-क्या मिलेगा। तो यहाँ पे देखिए इसमें आपको मिलता है रनिंग, वॉकिंग, साइकिलिंग, क्लाइंबिंग। इसके अलावा देखिए यहाँ पे है आपको ट्रेडमिल है, आपको यहाँ पे देखिए योगा है, बास्केटबॉल है, आपको फुटबॉल है, बैडमिंटन है, ये सारा कुछ दिया गया है। इसके अलावा यहाँ पे देखिए यहाँ पे रिकॉर्ड का भी आपको ऑप्शन दिया गया है। और यहाँ पे देखिए एक और मैं आपको बात बताना चाहूँगा कि यहाँ पे आपको स्पिनिंग भी आपको दिया गया है। तो ये सारे आपको स्पोर्ट्स मोड्स हैं जो कि एक काफ़ी अच्छी बात है, जो कि आपको एक्टिविटीज़ के अंदर दिया गया है। आइए अब हम इसको अपने कलाई के ऊपर हम इसको बांधते हैं, उसके बाद हम हार्ट रेट और Sp02 को मेजर करते हैं और देखते हैं कि इसमें मेजर ये किस तरीके से करता है। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने इसको अपने कलाई के ऊपर बांध लिया है और यहाँ पे अब हम मेजर करने चलते हैं। सबसे पहले हार्ट रेट, तो यहाँ पे देखिए हम हार्ट रेट को मेजर करने जा रहे हैं। यहाँ पे हमने इसको ये देखिए ये मेजरिंग शुरू हो चुका है, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये मेजर कर रहा है। तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे इसने हार्ट रेट को मेजर कर लिया है, यहाँ पे 88 आपको आ रहा है। आइए अब हम एक काम करते हैं, इससे बाहर निकलते हैं और इसके बाद हम Sp02 को हम मेजर करेंगे। तो ये देखिए हम यहाँ से बाहर निकले और अब हम Sp02 पे हम टैप करते हैं और यहाँ पे अब हम Sp02 को हम मेजर कर रहे हैं। ये देखिए यहाँ पे मेजर करने लगा है। यहाँ पे देखिए यहाँ पे इसने Sp02 को मेजर कर लिया है 97%, जो कि काफ़ी एक अच्छा है। यहाँ से हम बाहर निकलते हैं। इसके अलावा यहाँ पे देखिए कैमरा है और यहाँ पे म्यूजिक है, अलार्म है, ये सारा कुछ आपको दिया गया है। यहाँ पे मैं आपको एक और बात बताना चाहूँगा कि आप जो ये जो डायल के ऊपर जो वॉच फेस है इसको आप बदल सकते हैं। उसके लिए आपको यहाँ पे ऐसे होल्ड करना है और यहीं से अगर आपको जो भी आपको वॉच फेस आपको लगाना है, यहाँ पे आपको तीन है, जैसे कि मुझे ये सेट करना है तो ये देखिए यहाँ पे ये वॉच फेस आ गया है। इसके अलावा इसको आप अपने ऐप के थ्रू भी आप चेंज कर सकते हैं, वो मैं अभी आपको थोड़ी देर में बताऊंगा कैसे। इसके अलावा मैं आपको एक और बात मैं बताना चाहूँगा, जब आप इसको लेफ्ट से राइट की तरफ करते हो तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे आपको मिलता है मैसेजेज और यहाँ पे है आपको शेड्यूल। तो ये सारे दो ऑप्शंस यहाँ पे भी दिए गए हैं। और जब आप इसको राइट से लेफ्ट की तरफ करते हो तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे आपको स्टेप्स आपको मिलेगा और जब आप नीचे से ऊपर की तरफ करते हो तो आपको यहाँ पे ये सारे आपको फीचर्स मिलते हैं। तो आइए हम एक काम करते हैं कि इस स्मार्ट वॉच के ऊपर कॉल को हम मंगाते हैं, देखते हैं कि कॉल किस तरीके से आता है, क्या हम उसको एक्सेप्ट या रिजेक्ट कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं। तो इसके लिए मैंने क्या किया हुआ है कि इस स्मार्ट वॉच को अपने इस स्मार्टफोन के साथ कनेक्ट कर दिया है और यहाँ पे देखिए इसको मैंने इंस्टॉल भी कर दिया है। ये है आपको Helix स्मार्ट नाम का आप, आपको ऐप। इसके बारे में अभी हम थोड़ी देर में आपको बताएंगे। सबसे पहले हम इसके ऊपर कॉल करते हैं अपने दूसरे स्मार्टफोन से और देखते हैं कि इसके ऊपर कॉल किस तरीके से आता है, क्या हम इसको कट कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। तो ये देखिए यहाँ पे आपको कॉल आ रहा है। अगर आप ग्रीन पे टैप करोगे तो आप कॉल को पिक कर लोगे, जैसे कि मैं यहाँ पे आपको ग्रीन पे टैप कर रहा हूँ तो यहाँ पे आपको मैं बताना चाहूँगा कि कॉल जो है मैं पिक कर चुका हूँ। तो यहाँ पे आपने देखा कि यहाँ पे मैंने कॉल को मैंने पिक कर लिया है इसे स्मार्ट वॉच के थ्रू। आइए अब हम एक काम करते हैं कि इसके ऊपर कॉल को हम डिस्कनेक्ट कर कर दिखाते हैं। तो उसके लिए हम फिर से इसके ऊपर कॉल को हम मंगाएंगे और उसके बाद हम कॉल को डिस्कनेक्ट कर कर आपको दिखाएंगे। तो ये देखिए पिछली बार हमने यहाँ पे ग्रीन टैप किया था, यहाँ पे अब इस बार हम रेड पे टैप करेंगे तो कॉल कट हो गई है। आइए अब हम एक काम करते हैं कि इसका जो ऐप है उसके बारे में हम जानते हैं। तो ये देखिए इस ऐप का नाम जो है ये आपको Helix स्मार्ट ऐप का नाम है और इसको मैंने अपने स्मार्ट वॉच के साथ ऑलरेडी कनेक्ट कर दिया है। तो यहाँ से हम ओपन करते हैं और इसके अंदर चलते हैं। ये देखिए हम Helix स्मार्ट के अंदर आ गए हैं यहाँ पे। और ये देखिए ये है आपको इसका फर्स्ट लुक इस ऐप का। और यहाँ पे जैसे कि ये देखिए ये आपको कनेक्ट हो रहा है और यहाँ पे मैंने आपके सामने जो आपको हार्ट रेट की मेजरमेंट लिया था वो यहाँ पे आपको आ रहा है। यहाँ पे देखिए Sp02 जो मैंने आपके सामने लिया था वो आ रहा है और अभी यहाँ पे इसने बताया कि सिंक कंप्लीटेड है। तो ये सारा आपको इसमें दिया गया है। इसके अलावा एक और बढ़िया बात है कि यहाँ पे जब इस पे कॉर्नर में यहाँ पे आप टैप करोगे तो यहाँ पे भी आपको सारे आपको डिटेल में दिया गया है सब कुछ, जैसे कि हार्ट रेट जो है यहाँ पे आप देख सकते हैं मिनिमम मैक्सिमम, इसके अलावा स्लिप का है आपको SpO2 जो है ये देखिए मैंने दो बार मेजर किया, वो दोनों का मेजरमेंट यहाँ पे आपको दे रहा है। इसके अलावा यहाँ पे कॉर्नर में है आपको मोर, मोर के ऊपर है माई प्रोफाइल, इसके अलावा है वॉच फेसेस। इसके थ्रू भी आप इस स्मार्ट वॉच का जो वॉच फेस है वो आप बदल सकते हैं। उसके लिए करना कुछ नहीं है, मैं आपको जल्दी से दिखाता हूँ। जैसे ये वॉच फेस है, इसको आपने सेलेक्ट किया, इसको अप्लाई करो आप, तो यहाँ पे देखिए जैसे आपने इसको सेलेक्ट किया तो यहाँ पे अपडेटिंग वॉच आ रहा है और यहाँ पे देखिए वॉच के अंदर यहाँ पे देखिए डाउनलोडिंग आ रहा है। यहाँ पे आपको देखिए यहाँ पे मैसेज आ रहा है सक्सेसफुली अप्लाइड, ओके। और यहाँ पे मैं आपको अपने इस स्मार्ट वॉच पे मैं आपको दिखाना चाहूँगा, ये देखिए यहाँ पे ये जो वॉच मैंने सेलेक्ट किया था वो यहाँ पे आपको दिख रहा है। इसके अलावा इसके ठीक नीचे है आपको सेडेंट्री रिमाइंडर है, वाइब्रेशन अलार्म है, यहाँ पे देखिए सेटिंग्स है, आपको अबाउट योर डिवाइस है। सेटिंग्स के अंदर देखिए यहाँ पे आपको वॉच सेटिंग्स है, वॉच सेटिंग्स के अंदर देखिए लिफ्ट रिच टू व्यू है, आपको देखिए टाइम फॉर्मेट है, नोटिफिकेशंस है। यहीं पे आपको सारी नोटिफिकेशंस मिलेगी जो कि आपको अपने इस स्मार्ट वॉच के ऊपर आपको मंगाना है। जैसे कि यहाँ पे मैंने कॉल नोटिफिकेशन को इनेबल किया हुआ है इसलिए कॉल आया। अगर मैं इसको डिसेबल कर दूंगा तो कॉल नहीं आएगा इसके ऊपर। उसके बाद है आपको एसएमएस नोटिफिकेशन, इसको आपको इनेबल करना होगा। जैसे कि मैंने यहाँ पे डिसेबल किया है तो इस तरीके से इनेबल, फिर इनेबल। इसके अलावा आपको ऐप की जो नोटिफिकेशन है इसको आपको यहाँ से इनेबल करना है। इससे क्या हुआ कि जिस जिस ऐप को यहाँ से आप मैनुअली आप इनेबल करेंगे उस उस ऐप की जो नोटिफिकेशंस है वो आपको स्मार्ट वॉच के ऊपर आपको दिखेगा। तो यहाँ पे मैंने आप देखिए Facebook, WhatsApp, Twitter, Instagram, LinkedIn, इन सब की जो नोटिफिकेशंस है इसको मैंने इनेबल किया हुआ है। उसके बाद बाद में आपको यहाँ से सेव कर देना है। तो यहाँ से अब हम बाहर निकलते हैं। ये सारा कुछ आपको यहाँ पे दिया हुआ है, आप देख सकते हैं। अगर हम बात करें इस स्मार्ट वॉच की बैटरी की, तो इसकी जो बैटरी है ये आपको अप टू टेन डेज तक चलता है नॉर्मल यूजेज पे। इसके अलावा ये स्मार्ट वॉच आपको I P sixty eight water resistant के साथ भी आता है। तो दोस्तों ये था मेरा आपके लिए एक detail review Helix Metalfit smart watch के ऊपर। आपको ये वॉच कैसा लगा ये आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर कर जरूर बताएं। इसका प्राइस कितना है, इसको आप कहाँ से परचेस करोगे, ये सारी बातें मैं नीचे डिस्क्रिप्शन एरिया में आपके साथ शेयर कर दूंगा। अब दोस्तों मैं आपसे इस वीडियो से विदा लेना चाहूंगा। Sayonara, take care, thank you.